Noida के सेक्टर तिरानवे ए में मौजूद real estate company Supertech Emerald के Twin Towers को जमींदोज करने की तैयारियां तेज हो गई हैं। आज तक की खबर के मुताबिक इन दोनों टावर्स को गिराने में 4000 किलो बारूद का इस्तेमाल होगा और सिर्फ 9 सेकंड में पूरी इमारत अपनी ही जगह पर गिर जाएगी। योजना के मुताबिक इन दोनों टावर्स को ढाने का काम 22 मई 2022 को अंजाम दिया जाना है। इन दोनों गगनचुंबी इमारतों को क्यों ढाया जा रहा है, किस तकनीक का इस्तेमाल किया जाएगा, कौन सी दिक्कतें आ सकती हैं और पहले इस तरह के Demolition कितने सफल रहे हैं, आज इन्हीं सब सवालों के जवाब तलाशेंगे। सबसे पहले आपको बता देते हैं कि ये मामला क्या है। दिग्गज real estate company Supertech Emerald ने नोएडा की अपनी रेजिडेंशियल सोसाइटी में 1000 फ्लैट्स वाले 40 मंजिला दो Twin Tower बनाए थे। निर्माण में अनियमितता बरते जाने की बात सामने आई। जांच शुरू हुई तो दोनों टावर्स का कंस्ट्रक्शन मानकों के मुताबिक नहीं था, जिसके बाद साल 2014 में Allahabad High Court ने टावर्स को गिराने का आदेश दे दिया। हाईकोर्ट के इस ऑर्डर को नोएडा अथॉरिटी और Supertech दोनों ने Supreme Court में भी चैलेंज किया था। इस दौरान तमाम जांचें और हुई, सरकारी अधिकारियों की मिलीभगत की बात सामने आई, जिन पर कार्रवाई भी हुई। सोसाइटी बनाने के लिए ग्रीन बेल्ट की जमीन पर अवैध कब्जे का खुलासा भी हुआ। इसके बाद बीते साल Supreme Court ने Allahabad High Court के फैसले को बरकरार रखते हुए Twin Towers को गिराने का अंतिम आदेश जारी कर दिया। Supreme Court ने कहा कि दोनों टावर्स गिराए जाएंगे, फ्लैट मालिकों को उनका पैसा वापस दिया जाएगा और Supertech कंपनी टावर्स के गिराने में आने वाला खर्च खुद उठाएगी। तकनीक क्या होगी? कुछ साल पहले तक ऐसी ऊंची इमारतों को गिराने के लिए ऊंची जेसीबी जैसी मशीनों का इस्तेमाल होता था और टॉप फ्लोर से नीचे तक एक एक मंजिल को तोड़ा जाता था। साल 2010-11 में न्यूजीलैंड में आए भूकंप के बाद क्षतिग्रस्त हुई ऊंची इमारतों को तोड़ने के लिए इंग्लैंड से लाई गई 200 फीट से भी ज्यादा ऊंची इन्हीं मशीनों का इस्तेमाल किया गया था। लेकिन इस तकनीक में वक्त तो लगता ही था, साथ ही यह खतरे का काम भी था। इसके अलावा साल 2008 में जापानी कंस्ट्रक्शन कंपनी Kajima एक तकनीक लेकर आई। इसमें कंप्यूटर ऑपरेटेड एक हाइड्रोलिक सिस्टम का इस्तेमाल होता था, जिसकी मदद से इमारत के निचले हिस्से से एक एक करके फ्लोर्स को ढाया जाता था। एक के बाद एक बिल्डिंग का हर फ्लोर नीचे धंसता जाता था। ये तकनीक भी काफी वक्त लेती थी। इसके बाद ऊंची इमारतों को ढाए जाने के लिए विस्फोटकों का इस्तेमाल किया जाने लगा। ये तरीका एक्सप्लोजन यानी विस्फोट से थोड़ा अलग है। इसे नाम दिया गया Implosion. Noida के Twin Towers को ढाने के लिए इसी तकनीक का इस्तेमाल किया जा रहा है। इसे आपको समझाए देते हैं। Implosion अंग्रेजी की इम्प्लोड से बना है, शाब्दिक अर्थ प्रत्यारोपण। एक्सप्लोजन के उदाहरण से समझते हैं। एक्सप्लोड यानी बाहर की ओर विस्फोट होना। विस्फोट होने के बाद चीजें बाहर की ओर फैलती हैं। Implosion का अर्थ एकदम उल्टा होता है, चीजें अंदर की ओर आती हैं। इमारतों को गिराने का काम करने वाली कंपनियों के लिहाज से इसके मायने काफी अलग हैं। ये ऊंची इमारतों को नियंत्रित विस्फोट के जरिए गिराने की प्रक्रिया है। मोटा माटी समझिए तो इस पूरी प्रक्रिया में दो तीन काम होते हैं। एक की महीनों इसमें तोड़फोड़ और बाकी तैयारी की जाती है। दूसरा, बिल्डिंग में सैकड़ों और कई बार हजारों तक छेद किए जाते हैं जिनमें विस्फोटक फिट किए जाते हैं। और तीसरा काम होता है सेकंड्स के अंतराल पर Detonator की मदद से धमाके करना।
इस पूरी प्रक्रिया में शुरुआती तोड़फोड़ इस हिसाब से की जाती है कि बिल्डिंग का वजन कम हो जाए, हर धमाके के साथ इमारत के हिस्से वर्टिकली नीचे धंसे और मलबा इमारत के एरिया से बाहर ना गिरे। Supertech के टावर्स को गिराने का जिम्मा लेने वाली कंपनी एडिफिस के पार्टनर उत्कर्ष मेहता से हमने उनकी तैयारियों पर बात की। उत्कर्ष कहते हैं, अभी अंदरूनी दीवारें तोड़ी जा रही हैं, इसके बाद बाहरी दीवारें तोड़ी जाएंगी। पूरी इमारत में करीब सात हजार छेद किए जाएंगे। सभी कॉलम्स को तारों और जियो टेक्सटाइल फ्लैट से रैप किया जाएगा। ब्लास्ट के बाद उड़ने वाली डस्ट को रोकने के लिए हर फ्लोर को बाहर से कवर किया जाएगा। आठ मई तक एक्सप्लोजिव आ जाएंगे, जिन्हें फिट करने में बारह दिन का समय लगेगा और आखिर में सभी सॉफ्ट ट्यूब्स को इंटरकनेक्ट करके ब्लास्ट कर दिया जाएगा। धमाके के लिए कैसे विस्फोटक इस्तेमाल किए जाते हैं ये भी आपको बताते हैं। इस पर उत्कर्ष ने हमें बताया कि वे सॉफ्ट ट्यूब्स का इस्तेमाल करते हैं। ये प्लास्टिक की ट्यूब्स होती हैं जिनमें बारूद भरा जाता है। बारूद पाउडर फॉर्म में भी हो सकता है और इमल्शन में भी। Twin Towers में ब्लास्ट के लिए पाउडर एक्सप्लोजिव का इस्तेमाल किया जा रहा है। मात्रा कितनी होगी इस पर उत्कर्ष कहते हैं, ब्लास्ट की पूरी डिजाइन साउथ अफ्रीका की Blaster Company Zet Abolition ने तैयार की है। उन्हीं की निगरानी में हम इस महीने या अगले महीने ट्रायल ब्लास्ट करेंगे, जिसके बाद साउथ अफ्रीकी इंजीनियर तय करेंगे कि उन्हें हर सॉफ्ट ट्यूब में कितने ग्राम बारूद का इस्तेमाल करना है। कुल मिलाकर करीब चार हज़ार किलोग्राम विस्फोट की जरूरत पड़ेगी। Implosion तकनीक का इस्तेमाल ऊंची इमारतों के अलावा इंडस्ट्रीज की चिमनियों, सुरंगों और पुलों को ढाने के लिए भी किया जाता है। कंट्रोल Demolition की इस तकनीक के दो फायदे हैं। एक की ऊंची से ऊंची इमारत के पूरी तरह जमींदोज होने में सिर्फ आठ से दस सेकंड का वक्त लगता है। दूसरा कि इसे पुरानी तकनीकों से ज़्यादा सुरक्षित माना जाता है। अब आपको एनडीटी टेस्ट के बारे में भी बताते हैं। Implosion टेक्नोलॉजी से इमारतों को ढाने से पहले दो टेस्ट किए जाते हैं। पहला है Non Destructive Testing यानी कि एनडीटी। इस टेस्ट में बिना कोई तोड़फोड़ की इमारत के बारे में कई चीज़ें पता चलती हैं, मसलन उसकी मजबूती, इस्तेमाल किया गया बिल्डिंग मटेरियल, पिलर्स वगैरह के जॉइंट्स की लोकेशन आदि। साथ ही इस टेस्ट से ये भी पता चलता है कि Demolition के लिए कितने फोर्स की जरूरत पड़ेगी। और दूसरा टेस्ट है जीपीआर यानी Ground Penetrating Radar Test. इसे एक तरह से बिल्डिंग का एक्सरे स्कैन मानिए। बिल्डिंग के अंदर बिछी पाइपलाइन, बिजली के तार और वाटर टैंक्स आदि की सटीक लोकेशन इसी टेस्ट से पता चलती है। Twin Towers की बात करें तो एडिफिस ने ब्लास्ट का पूरा एक्शन प्लान तैयार कर लिया है, जिसके मुताबिक टावर्स में अलग अलग दस फ्लोर्स पर एक्सप्लोजिव चार्जेस लगाए जाने हैं। धमाके के वक्त वाइब्रेशन कम करने के लिए भी बंदोबस्त किए जाएंगे। इस वक्त सिर्फ पांच लोग बिल्डिंग के आसपास रहेंगे। पूरे वक्त आसपास की सोसाइटी और पार्श्वनाथ प्लाजा से लोगों को पांच घंटे के लिए इवैक्यूएट किया जाएगा। आसपास की सड़कों पर भी किसी को आवाजाही की इजाजत नहीं होगी। इस पूरी प्रक्रिया के दौरान सुपरविजन के लिए दस विदेशी इंजीनियर बुलाए गए हैं, जिनमें से दो धमाके के वक्त बिल्डिंग कैंपस के आसपास ही रहेंगे। पूरी प्रक्रिया की निगरानी का जिम्मा रुड़की के सेंट्रल बिल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट को सौंपा गया है, जबकि अगले दो महीनों में मलबा हटाने का काम नोएडा अथॉरिटी और एडिफिस इंजीनियरिंग मिलकर पूरा करेंगे।
चुनौतियां क्या-क्या होती हैं, इस पर भी बात कर लेते हैं। घने बसे इलाकों में ऊंची इमारतों को गिराने के लिए सरकारी इजाजत मिलना आसान नहीं होता। बिल्डिंग के आसपास की इमारतों को धमाके और मलबे से बचाना एक बड़ी चुनौती होती है। मिसाल के तौर पर न्यूयॉर्क में एक सौ सतासी मीटर ऊंची सिंगर बिल्डिंग में सैंतालीस फ्लोर्स थे। धमाके में पूरी बिल्डिंग 10 मीटर की गोलाई में ध्वस्त की गई थी और, और भारत में इससे पहले केरल के मराडू टावर को भी Implosion Blast से ही ढाया गया था। मराडू टावर और उसके सबसे नजदीक की बिल्डिंग के बीच दूरी सिर्फ 8 मीटर की थी, जबकि नोएडा के Twin Towers से करीब 9 मीटर दूर दूसरी बिल्डिंग है, इसलिए सावधानी बरतनी बेहद जरूरी है। Implosion टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके अभी तक सबसे ऊंची इमारत JL Hudson गिराई गई है। उनतीस मंजिला और कुल चार सौ उनतालीस फीट ऊंचाई की ये इमारत अमेरिका के मिशिगन में थी। हालांकि ये प्रक्रिया सिर्फ एक बम धमाका करने जितनी आसान नहीं है। वैज्ञानिक आधार पर इसका पूरा स्ट्रैटेजिक ब्लूप्रिंट तैयार किया जाता है। बिल्डिंग के किस हिस्से या फ्लोर में पहले धमाका किया जाना है, कितने सेकंड्स के बाद दूसरा धमाका होना है, जरा सी चूक बड़ी दुर्घटना की वजह बन सकती है। मिसाल के तौर पर साल उन्नीस सौ सत्तानवे में ऑस्ट्रेलिया के रॉयल कैनबरा हॉस्पिटल को इसी तकनीक का इस्तेमाल करके ढाया गया था। धमाके के दौरान बिल्डिंग के उड़ने वाले हिस्सों की चपेट में आकर एक बच्ची की मृत्यु हो गई थी, जबकि नौ लोग गंभीर रूप से घायल हो गए थे। आपके लिए तमाम जानकारी इकट्ठा की हमारे साथी शिवेंद्र ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए दी Lallantop. शुक्रिया।